इसमें तीसरा प्रकार है, तीन या चार अपवर्त कोण युक्त त्रिकोणमितीय समीकरण। योग और व्यकलन के कुछ सूत्रों द्वारा हम समीकरण को हल कर सकते हैं। उसमें से कुछ सूत्र इस प्रकार है। Sin c plus sin d equal to two times sin c plus d by two into cos c minus d by two. Sin c minus sin d equal to two cos c plus d by two into sin c minus d by two. Cos c plus cos d equal to two cos c plus d by two into cos c minus d by two. और अंत में cos c minus cos d equal to two sin c plus d by two into sin d minus c by two. प्रश्न में दिए गए अपवर्त कोणों को ऐसे जोड़ी चुनते हैं जिससे उक्त सूत्रों से उक्त सूत्रों के प्रयोग के पश्चात समीकरण में उभयनिष्ठ गुणनखंड प्राप्त हो। तो चलिए आगे देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न। तो आगे प्रश्नों पर चलते हैं। इसमें पहला प्रश्न दिया गया है, समीकरणों को हल कीजिए। जब sine two x plus sine four x plus sine six x equal to zero हो। तो इस तरीके के जितने भी प्रश्न होते हैं उसमें हम ये कोशिश करते हैं कि इस दो या दो से अधिक त्रिकोणमिति फलनों के गुणनफल के रूप में लिखा जा सके। तो इसके लिए हम ये करेंगे कि यहाँ पर ये जो टू एक्स है और यहाँ पर ये सिक्स एक्स है, सिक्स एक्स और टू एक्स को ऐड करेंगे तो मिलेगा एट एक्स और उसको हाफ करेंगे तो मिलेगा फोर एक्स। तो इस वजह से हम साइन टू एक्स और साइन सिक्स एक्स इसमें sine C plus sine D फार्मूले का उपयोग करेंगे। तो sine six x plus sine two x और फिर plus sine four x equal to zero. तो चूंकि आपको पता है कि sine C plus sine D equal to two times sine C plus D by two into cos C minus D by two होता है, तो उसका उपयोग हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो two into sine six x plus two x upon two into cos x six x minus two x upon two plus sine four x equal to zero. इसे जब सॉल्व करेंगे तो six plus two eight, eight upon two four, तो इस तरीके से मिल रहा है two times sine four x और ये cos six x minus two x four x और फोर एक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा two x plus sine four x equal to zero. तो sine four x sine four x दोनों जगह पर है, आप उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं। साइन फोर एक्स और फिर ब्रैकेट में आएगा two times cos two x plus one equal to zero. दो पदों का गुणनफल शून्य है तो पहले हम लेकर के चलेंगे पहला पद शून्य के बराबर है, तो sine four x equal to zero या फिर two cos two x plus one equal to zero.
तो आपको ये पता है कि जब sine theta equal to zero हो तो आपको ये पता है कि आप लिखते हैं theta equal to n pi. तो इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं थीटा के स्थान पर है फोर एक्स, तो four x equal to n pi या फिर x equal to n pi upon four where n belongs to I. तो ये एक सॉल्यूशन है इस दिए गए समीकरण का। अब दूसरे पद को यदि हम शून्य के बराबर लें तो यहाँ से हमें मिलेगा cos two x equal to minus one upon two, और इस प्रश्न को हमने पहले हल किया है, ये होता है cos two pi by three. और चूंकि आपको पता है कि जब cos theta equal to cos alpha हो तो आप लिखते हैं theta equal to two n pi plus minus alpha. तो इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं टू एक्स, एक्स थीटा के स्थान पर है यहाँ पर two x, two x equal to two n pi plus minus alpha, और अल्फा के स्थान पर है टू पाई बाई थ्री। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं एक्स, ये यहाँ पर टू है और दोनों पदों पर टू है, तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो मिलेगा x equal to n pi plus minus pi by three where n belongs to I. इसका मतलब ये कि एन जो है वो पूर्णांक संख्या है। तो ये हल हो गया। तो इस प्रश्न का दो हल हमें मिला है, एक x equal to n pi by four और x equal to n pi plus minus pi by three where n belongs to I. दूसरे प्रश्न में दिया गया है sine plus sine four x equal to sine three x. तो लेफ्ट हैंड साइड में हम sine C plus sine D फार्मूले का उपयोग कर सकते हैं। तो इसका, इसके क्रम में मैं परिवर्तन कर रहा हूँ, ये sine four x plus sine two x और ये इक्वल टू है टू साइन थ्री एक्स। यहाँ पर sine C plus sine D फार्मूले का उपयोग करेंगे तो sine C plus sine D two times sine C plus D by two to cos C minus D by two. चलिए, तो ये हो गया two times sine C plus D means four x plus two x upon two और cos four x minus two x upon two equal to two times sine three x. इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two times sine four plus two six x और ये six x upon two that is three x और फिर cos four x minus two x two x और टू एक्स अपॉन टू करेंगे तो मिल जाएगा एक्स। अब ये जो टू साइन थ्री एक्स है इसे लेफ्ट साइड पे ले आते हैं तो मिल जाएगा two minus two sine three x equal to zero. इस पद में देखा जाए तो two times sine three x जो है ये कॉमन आ सकता है और ये cos x minus one equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो हम लेकर के चलते हैं कि जब sine three x equal to zero होगा तो हम ये जानते हैं कि जब sine theta equal to zero होता है तो theta equal to n pi हम लिखते हैं। तो मिल जाएगा three x equal to n pi और और आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा x equal to n pi upon three where n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का एक हल हुआ। और जब cos x equal to cos x minus one equal to zero हो तो यहाँ से हमें मिलेगा cos x equal to one जो कि है cos zero के बराबर। तो इस कंडीशन में इसका जो सॉल्यूशन होगा ये x equal to two n pi होगा where n belongs to I. तो ये दो समीकरण के हल है जो हमें ज्ञात करने थे। इसमें तीसरा प्रश्न दिया गया है cos seven theta equal to cos theta minus sine four theta. यहाँ पर ये cos के पद में है और ये cos और ये साइन। तो अच्छा ये होगा कि cos वाले पद को एक तरफ और साइन वाले पद को एक तरफ। तो इसे हम लिख सकते हैं cos seven theta minus cos theta equal to minus sine four theta. Cos C minus cos D फॉर्मूले का उपयोग कर सकते हैं। Cos C minus cos D equal to two times sine C plus D by two into sine D minus C by two. ये ध्यान देने वाली बात है, डी माइनस सी। तो इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं two times sine seven theta plus theta upon two और sine theta minus seven theta upon two equal to minus sine four theta. तो आगे जब हल करेंगे तो मिल जाएगा two times sine seven theta plus theta eight theta, eight theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा फोर थीटा। इसी तरीके से sine theta minus seven theta minus six theta solve करेंगे तो मिल जाएगा sine of minus three theta equal to minus sine four theta. अब चूंकि sine of minus theta minus sine theta होता है, ये जो साइन है ये आप बाहर आ जाएगा, तो इसे लिख सकते हैं minus two sine four theta sine three theta equal to minus sine four theta. ये माइनस और ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, इस पद को लेफ्ट साइड पे ले आते हैं तो मिल जाएगा two sine four theta sine three theta minus sine four theta equal to zero. दोनों पदों से हम साइन फोर थीटा को कॉमन ले सकते हैं, फिर ब्रैकेट में आएगा two sine three theta minus one equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है, तो पहला कंसिडरेशन हम ये लेकर के चलेंगे कि जब sine four theta equal to zero हो।
तो जब भी sine theta equal to zero होता है तो आप लिखते हैं theta equal to n pi. तो इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं थीटा जो है वो फोर थीटा यहाँ पर इक्वल टू एन पाई, या फिर theta equal to n pi upon four for all n belongs to I. ये एक हल हुआ। अब जब ये जो ब्रैकेट में दूसरा पद है ये शून्य के बराबर होगा तो two sine three theta minus one equal to zero. Solve करेंगे तो मिल जाएगा sine three theta equal to one upon two, और ये होता है साइन पाई बाई सिक्स के। और चूंकि आपको पता है कि जब sine theta equal to sine alpha हो तो आप लिखते हैं theta equal to n pi plus minus one का पावर एन अल्फा। इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं थीटा के स्थान पर है थ्री थीटा, तो आपको मिल जाएगा three theta equal to n pi plus minus one का पावर एन अल्फा, और अल्फा के स्थान पर है पाई बाई सिक्स। या फिर इसे और आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा theta equal to n pi upon three plus minus one का power n pi by eighteen for all n belongs to I. तो ये एक दूसरा सॉल्यूशन होगा जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है cos theta plus sine two theta plus cos three theta equal to zero. Sine वाला पद बीच में आ गया है, पहला ये पद, दूसरा ये पद और फिर तीसरा ये पद, कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो cos theta plus cos three theta plus sine two theta equal to zero. प्रथम दोनों पदों में हम cos C plus cos D का फार्मूला उपयोग कर सकते हैं। Cos C plus cos D two times cos C plus D by two into cos C minus D by two, और दूसरा sine two theta equal to two sine theta cos theta. यहाँ पर जो एंगल है इसका half two theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा थीटा। तो इन दोनों सूत्र का इस्तेमाल करके आगे हम सरल करेंगे। Two cos theta plus three theta upon two और cos theta minus three theta upon two plus two times sine theta cos theta equal to zero. आगे सरल करें तो मिलेगा two cos theta plus three theta four theta, four theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा टू थीटा, और फिर cos theta minus three theta minus two theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा minus theta plus two sine theta cos theta equal to zero. अब चूंकि आपको पता है कि cos of minus theta cos theta होता है, तो ये जो साइन है इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरीके से दोनों पदों में टू कॉस थीटा को हम कॉमन ले सकते हैं। तो टू कॉस थीटा जब कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में आएगा cos two theta plus Sine theta equal to zero. तो यहाँ से मिल जाएगा कि cos theta equal to zero या फिर cos two theta plus sine theta equal to zero. तो पहले इसको हल करते हैं। तो जब भी cos theta equal to zero होता है तो हम लिखते हैं theta equal to two n plus one into pi by two for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का एक हल है। अब हल करेंगे इसके लिए जब cos theta, जब cos two theta plus sine theta equal to zero हो, इसके लिए हम हल करेंगे। तो cos two theta आपने फार्मूला पढ़ रखा है, cos two theta equal to cos two theta equal to one minus two sine square theta. यहाँ पर जो एंगल होता है उसका हाफ एंगल यहाँ पर होता है। तो इसका उपयोग करके cos two theta को लिखा जा सकता है one minus two sine square theta plus sine theta equal to zero. तो अब ये साइन थीटा में एक वर्ग समीकरण है। तो आगे प्रश्न में जब cos two theta plus sine theta equal to zero हो तो हम यहाँ से लिख सकते हैं cos two theta equal to minus sine theta, और इसको लिखा जा सकता है cos pi by two plus theta. और आपको पता है कि जब cos theta equal to cos alpha हो तो आप लिखते हैं theta equal to two n pi plus minus alpha. इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं थीटा के स्थान पर है two theta equal to two n pi plus minus alpha, और अल्फा के स्थान पर है pi by two plus theta. दो स्थितियां हो सकती है, जब धन चिन्ह लेंगे और तब जब ऋण चिन्ह लेंगे। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं two theta equal to two n pi plus pi by two plus theta, या फिर two theta equal to two n pi minus pi by two minus theta. ये जो थीटा है इसे लेफ्ट साइड पे ले आएंगे तो मिल जाएगा theta, two theta minus theta theta. तो two n pi plus pi by two for all n belongs to I. तो ये एक सॉल्यूशन है जो हमें ज्ञात करना था। अब ये दूसरा सॉल्यूशन हमें यहाँ से मिलेगा, minus theta left hand side पर आकर के हो जाएगा three theta, two theta plus theta three theta equal to two n pi minus pi by two. यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा theta equal to two by three n pi minus pi by six for all n belongs to I. तो ये एक दूसरा सॉल्यूशन है जो हमें ज्ञात करना है। या फिर इसे आप सरल करके लिख सकते हैं theta equal to four n minus one into pi by six for all n belongs to I.
ये लिखिए या फिर ये, इन दोनों में से कोई एक लिखिए और ये इसका सॉल्यूशन है। तो अगला प्रश्न दिया गया है sine two theta plus sine four theta equal to cos theta plus cos three theta. तो यहाँ पर हम sine C plus sine D और राइट हैंड साइड पर साइन, राइट साइड पर cos C plus cos D फार्मूले का उपयोग करेंगे। चूँकि sine C plus sine D equal to two times sine C plus D by two into cos C minus D by two होता है, तो लेफ्ट हैंड साइड में इसको अप्लाई करेंगे और cos C plus cos D equal to two times cos C plus D by two cos C minus D by two, इसको अप्लाई करते हैं तो मिल जाएगा two times sine two theta plus four theta upon two to cos two theta minus four theta upon two. Similarly right hand side पर आएगा two times cos theta plus three theta upon two और cos theta minus three theta upon two. Two और टू बोथ साइड पर है, कैंसिल कर देंगे। Sine four theta plus two theta six theta, six theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा थ्री थीटा। इसी तरीके से cos two theta minus four theta minus two theta और अपॉन टू करेंगे तो minus theta equal to cos three theta plus theta four theta, four theta upon two two theta और फिर cos theta minus three theta minus two theta upon two करेंगे तो मिल जाएगा माइनस थीटा। और चूंकि cos of minus theta cos theta होता है तो साइन को हम निगलेक्ट कर सकते हैं। और फिर हम ये लाइट जो ये राइट हैंड साइड में टर्म लिखा गया उसे हम लेफ्ट साइड पे ले आते हैं। Sine three theta cos theta minus cos two theta cos theta equal to zero. दोनों पदों से कॉस थीटा कॉमन ले सकते हैं। Sine three theta minus cos two theta equal to zero. तो इसमें पहला टर्म को यदि ज़ीरो कंसीडर करें, cos theta equal to zero, तो इसके लिए हमें मिलता है theta equal to two n plus one into pi by two for all n belongs to I. तो theta equal to two n plus one into pi by two मिलेगा इस दिए गए समीकरण का हल। अब दूसरा इस पद को लेकर के चलते हैं। जब sine three theta minus cos two theta equal to zero, तो यहाँ से हम इसको लिख सकते हैं कि sine three theta equal to cos two theta equal to sine pi by two minus two theta. Sine ninety minus theta या pi by two minus theta cos theta होता है। तो इस तरीके से देखिए ये sine theta equal to sine alpha इस फार्मूले पे आ चुका है। और आपको पता है कि जब sine theta equal to sine alpha हो तो आप लिखते हैं theta equal to n pi plus minus one का पावर एन अल्फ़ा। इसके उपयोग से हम लिख सकते हैं थीटा के स्थान पर है three theta equal to n pi plus minus one का पावर एन अल्फ़ा और अल्फ़ा के स्थान पर आप लिखेंगे pi by two minus two theta. अब इस स्थिति को हम आगे लेकर के चलेंगे जब एन सम संख्या होगी और जब एन विषम संख्या होगी। तो पहली कंडीशन है जब एन सम है, अर्थात हम यहाँ पर पुट करेंगे n equal to two m. जब पुट करेंगे तो मिलेगा three theta equal to n के स्थान पर हम लिखेंगे two m plus minus one का पावर टू एम अर्थात सम संख्या है, तो यहाँ पर मिलेगा प्लस साइन और आगे one by two minus two theta. Solve करेंगे minus two theta left side पर आकर के हो जाएगा प्लस होकर के five theta equal to two m plus pi by two, या फिर यहाँ से आप लिख सकते हैं theta equal to one by five two m plus pi by two. ये इसका एक सॉल्यूशन है। या फिर इसे और आगे सरल करके लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं theta equal to two m upon five plus pi upon ten for all m belongs to I. ये एक सॉल्यूशन। अब लिखेंगे जब n विषम है, अर्थात n equal to two m plus one, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा three theta equal to n के स्थान पर लिखना है टू एम प्लस वन, और माइनस वन के पावर में यदि कोई विषम संख्या होती है तो हमें माइनस साइन मिलता है या माइनस वन मिलता है। तो इस तरीके से ये माइनस पाई बाई टू और माइनस और माइनस प्लस टू थीटा, तो वैल्यू पुट कर देंगे three theta equal to two m plus one pi, n के स्थान पर हम लिख रहे हैं two m plus one pi, और एन क्या है, विषम संख्या है, तो माइनस वन के पावर में अगर विषम संख्या होगी तो आपको मिलेगा माइनस वन, और माइनस से इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा माइनस पाई बाई टू और माइनस और minus plus two theta. Two theta left side पर आकर के माइनस हो जाएगा तो three theta minus two theta मिल जाएगा theta equal to two m pi plus pi minus pi by two. आगे जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा two m pi इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा pi by two for all m belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का तीसरा सॉल्यूशन है जो कि दिए गए समीकरण को संतुष्ट करेगा। छठवां प्रश्न दिया गया है sine two theta minus cos two theta minus sine theta plus cos theta equal to zero. ये साइन वाला पद और ये वाला साइन पद और फिर ये कॉस पद और ये वाला कॉस पद, तो साइन वाले पद को पहले और फिर कॉस वाले पद को बाद में हम लिखते हैं। तो sine two theta minus sine theta, यहाँ पर हम sine C minus sine D के फॉर्मूले का उपयोग कर सकते हैं, और फिर plus cos theta minus cos two theta equal to zero. Sine C minus sine D, two times cos C plus D by two sine C minus D by two, फिर plus cos C minus cos D, तो ये मिल जाएगा two times sine C plus D by two और sine D minus C by two equal to zero. आगे जब सरल करेंगे तो मिल जाएगा two times cos two theta plus theta three theta upon two और two theta minus theta theta, तो इस तरीके से मिल जाएगा sine theta upon two plus two times sine three theta upon two और sine theta upon two equal to zero. तो दोनों पदों से हम two sine theta by two को कॉमन ले सकते हैं। अब आगे ब्रैकेट में आएगा sine three theta upon two plus cos three theta upon two plus sine three theta upon two equal to zero. तो यहाँ से हमें यह मिल जाएगा कि sine theta by two equal to zero या फिर cos three theta upon two plus sine three theta upon two equal to zero. तो जब sine theta equal to zero हो तो हम लिखते हैं theta equal to n pi. तो उसके उपयोग से हम लिख सकते हैं theta by two equal to n pi या फिर theta equal to two n pi for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का, दिए गए समीकरण का एक हल है। अब इसे हल करते हैं। तो इसे लिखा जा सकता है cos three theta upon two plus cos pi by two minus three theta upon two equal to zero. अब यहाँ पर आप cos C plus cos D फार्मूले का उपयोग कर सकते हैं।
तो cos C plus cos D equal to होता है two times cos C plus D by two to cos C minus D by two. इसके उपयोग से आप लिखेंगे two times cos C plus D three theta by two plus pi by two minus three theta by two और ये अपॉन टू, और फिर कॉस सी माइनस डी तो three theta upon two minus pi by two और plus three theta upon two और फिर ये upon two equal to zero. तो यहाँ से जब अब इसे आप सरल करेंगे तो टू तो कांस्टेंट है, तो अगला जो पद होगा वही शून्य के बराबर होगा। इसे जब आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा आपको कॉस पाई बाई फोर। देखिए three theta upon two positive और ये निगेटिव दोनों कैंसिल हो जाएगा, pi by two upon two तो मिल जाएगा pi by four, cos pi by four. इसी तरीके से जब इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा three theta plus three theta six theta upon two मिल जाएगा थ्री थीटा। तो आगे आप इसे लिख सकते हैं cos three theta upon cos three theta upon two minus pi by four equal to zero. तो चूंकि कॉस पाई बाई फोर ये जीरो के बराबर नहीं हो सकता, तो इसका मतलब ये कि अगला जो पद है वो शून्य के बराबर होगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि cos three theta upon two minus pi by four equal to zero. तो जब cos theta equal to zero होता है तो हम इसका सॉल्यूशन लिखते हैं theta equal to two n plus one into pi by two. इसका उपयोग करके हम लिख सकते हैं three theta upon two minus pi by four equal to two n plus one into pi by two. Solve करेंगे तो मिल जाएगा three theta upon two equal to two n plus one into pi by two plus pi by four. और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा theta equal to two by three two n plus one into pi by two ये पद और फिर ये प्लस पाई बाई फोर। आगे जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा theta equal to two n pi upon three plus pi by two for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का हल है। तो इसमें अगला प्रश्न दिया गया है root three tan two theta plus root three tan three theta plus tan two theta into tan three theta equal to one. इस दिए गए समीकरण का हल हमें ज्ञात करना है।
तो इसके लिए हम रूट थ्री वाले पदों को लेफ्ट साइड पे रख के बाकी पदों को शिफ्ट कर देते हैं राइट साइड पे। तो ये आपको मिल जाएगा one minus tan two theta और ये टेन थ्री थीटा। और यदि प्रथम दोनों पदों या फिर लेफ्ट हैंड साइड से रूट थ्री कॉमन लें तो बचेगा root three into tan two theta plus tan three theta equal to one minus tan two theta और ये टेन थ्री थीटा। यदि इसे पक्षांतर कर दें तो हमें मिल जाएगा tan two theta plus tan three theta upon one minus tan two theta into tan three theta equal to one upon root three. तो यहाँ पर जो पद है इसे हमने लेफ्ट साइड में पक्षांतर किया और ये रूट थ्री है इसे हमने राइट में पक्षांतर किया। तो देखिए ये टेन ए प्लस बी का फार्मूला है, तो इस तरीके से आप इसे लिख सकते हैं tan two theta plus three theta equal to one by root three, और या फिर इसे आप लिख सकते हैं tan two theta plus three theta तो मिल जाएगा tan five theta equal to tan pi by six. और आपको पता है कि जब tan theta equal to tan alpha होता है तो इसका solution theta equal to n pi plus alpha होता है। तो इसका उपयोग करके हम लिख सकते हैं five theta equal to n pi plus pi by six, या फिर आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा theta equal to one by five then n pi plus pi by six for all n belongs to pi. या फिर इसे और आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा theta equal to n pi upon five plus pi upon thirty for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का हल है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है tan theta plus tan two theta plus tan three theta equal to tan theta into tan two theta और इंटू टेन थ्री थीटा। तो इस तरीके के जब प्रश्न होते हैं तो इसमें यह समझने की आवश्यकता है कि ये टेन ए प्लस बी के फार्मूले को हम इस पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्रथम दोनों पदों को लेफ्ट साइड पे रखेंगे और अंतिम पद को राइट साइड पर पक्षांतर करेंगे। तो इस तरीके से मिल जाएगा tan theta plus tan two theta equal to tan theta into tan two theta into tan three theta minus tan three theta. तो ये tan theta plus tan two theta है और राइट हैंड साइड पे यदि हम टेन थ्री थीटा को कॉमन लें तो ब्रैकेट में होगा tan theta into tan two theta minus one.
और यदि इसका आप क्रम बदल दें तो इसका मतलब ये कि ये tan theta plus tan theta tan two theta तो होगा, इसका यदि क्रम बदल दे तो माइनस साइन आपको बाहर लेना पड़ेगा, टेन थ्री थीटा और ये हो जाएगा वन माइनस टेन थीटा और ये इंटू टेन टू थीटा। अब इस पूरे पद को ब्रैकेट में जो है उसे लेफ्ट साइड पर पक्षांतर कर लेते हैं तो हमें मिलेगा tan theta plus tan two theta upon one minus tan theta into tan two theta equal to minus tan three theta. तो लेफ्ट हैंड साइड में जो है इसे हम लिख सकते हैं tan theta plus two theta equal to minus tan three theta, या फिर ये देखिए ये tan theta tan three theta है और ये भी टेन थ्री थीटा है, ये टेन थ्री थीटा और ये माइनस जो है पक्षांतर करके ले आएंगे तो ये प्लस टेन थ्री थीटा हो जाएगा, ये इक्वल टू ज़ीरो। या फिर आप लिख सकते हैं two times tan three theta equal to zero. तो जब tan theta equal to zero होता है तो यहाँ से आपको मिलता है theta equal to n pi. तो इसके उपयोग से आप लिख सकते हैं, ये आगे हमें मिलेगा tan three theta equal to zero. तो जब tan theta equal to zero तो theta equal to n pi मिलता है, तो यहाँ से आप लिखेंगे three theta equal to n pi या फिर theta equal to n pi upon three for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का हल है। तो अगला प्रश्न है tan theta plus tan three theta minus two tan square theta equal to zero. यहाँ पर टेन थ्री थीटा है, बाकी दोनों स्थान पर टेन थीटा है। तो इसका मतलब ये कि हमें टेन थ्री थीटा या फिर टेन थ्री ए के फार्मूले को यहाँ पर उपयोग करना होगा। तो tan three A equal to होता है three times tan A minus tan cube A upon one minus three tan square A. इस फार्मूले का उपयोग करेंगे और फिर आगे हम इसे लिख सकते हैं tan theta plus three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta और ये minus two tan square theta equal to zero. आगे जब एलसीएम निकाल करके सॉल्व करेंगे तो आपको इस पद का गुणा इसके साथ करना होगा, अर्थात tan theta into one minus three tan square theta और फिर plus three tan theta minus tan cube theta minus two tan square theta into one minus three tan square theta और होल अपॉन में होगा one minus three tan square theta equal to zero.
ये वाले पद को यदि पक्षांतर कर देंगे तो हमें अंश वाला जो पद है वो इक्वल टू ज़ीरो मिल जाएगा। अब जब ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा tan theta minus three tan cube theta plus three tan theta minus tan cube theta minus two tan square theta minus और minus plus two into three six tan का power four theta equal to zero. तो आगे इसे आप लिख सकते हैं सिक्स टेन का पावर फोर थीटा, घातों के घटते हुए क्रम में लिखते हैं तो सबसे अधिकतम घात वाला जो पद है वो ये है टेन का पावर फोर थीटा, उसके बाद थ्री पावर वाला तो ये three tan cube theta minus tan cube theta तो मिल जाएगा minus four tan cube theta, और फिर स्क्वायर वाला पद ये है तो मिल जाएगा minus two tan square theta, और ये थ्री टेन थीटा और ये टेन थीटा मिल जाएगा four tan theta equal to zero. तो यहाँ से पूरे पदों से आप कॉमन निकाल सकते हैं टू टेन थीटा को। तो जब टू टेन थीटा को कॉमन लेंगे तो मिल जाएगा थ्री टेन क्यूब थीटा और फिर minus two tan square theta. यहाँ से आप टू टेन थीटा कॉमन लेंगे तो मिल जाएगा माइनस टेन थीटा और इससे प्लस टू, ये इक्वल टू ज़ीरो। तो दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो मिल जाएगा two tan theta equal to zero, तो यहाँ से मिल जाएगा theta tan theta equal to zero. और ये जब होता है तो आप लिखते हैं theta equal to n pi for all n belongs to I. तो ये दिए गए समीकरण का हल है। लेकिन यहाँ पर three tan cube theta minus two tan square theta minus tan theta plus two equal to zero है, तो इस पद का कोई भी रैखिक गुणनखंड नहीं है जिससे कि टेन थीटा का हमें वास्तविक मान प्राप्त किया जा सके। अतः यह जो हल है यही हमारा अभीष्ट हल है। तो हम लिखेंगे कि अभीष्ट हल theta equal to n pi for all n belongs to I, ये इस दिए गए समीकरण का हल है।